हेलो फ्रेंड्स आप सभी का स्वागत है आपके अपने इस यूट्यूब चैनल जीके ट्रिक्स विस्सादिक में दोस्तो आरार्वी मिनिस्ट्रियल एंड आइसोलेटेट केटेगरी का जो स्टेनोग्राफी और ट्रांसेसन टेस्ट का सिटी इंटिमेशन कार्ड जो ए रारवी ने आउट कर दिया है मतलब की जारी कर दिया है और इसी के बाद इस वीडियो में हम बात करेंगे कि अररार्वी का एकजाम कब तक हो सकता है क्योंकि यहाँ पर जो मिनिस्ट्र ले इसके regarding कोई update नहीं है तो कब तक इसका exam हो सकता है इसके बारे में हम इस वीडियो में बात करेंगे तो चले दोस्तो हम देख लेते हैं कि आपको CEN No.03 Oblig 2019 मनलब Ministry and Isolated Category का Stenography and Translation Test का City Intimation आप कैसे चेक करते हैं तो चले दोस्तों वीडियो को हम शुरू करते हैं इससे पहले जो चेनल पर नए प्लीज चेनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा और इस वीडियो को आखिर तक जरूर देखेगा दोस्तों के साथ इस वीडियो को ज्यादा शेयर कीजिएगा तो चले दोस्तों वीडियो क से सम्मद्ध तो अंदर खुझ ऐसा पेच खुलेगा यहाँ पर आप देख सकते हो 14 तारीक को जो 14 सेप्टेंबर को आपको रिजल्ट आया था वो जो लिंक दी कई थी आपको इंडिविज्वल रिजल्ट और स्कॉर कार्ड देखने के लिए वही लिंक आपका इड्मिट कार के लिए भी काम करेगी ठीक है तो इस लिंक पर आप क्लिक जैसे ही करेंगे तो यहाँ पर आप देख सकते हो रेलवे रिक्पेंट बोर्ड सी बीटी फॉर सेंट्रलाइज इंप्लॉयमेंट नोटिस नंबर 03 अब्लिक 2019 मिनिस्ट्रियल एन आइसोलेटेड के टेगिरीज के सिर्टेट की टेस्ट ट्रसेशंट टेस्ट पर्फॉर्मेस एंड टीचिंग इसकिल टेस्ट यहाँ पर आपका स्कुर काड़ तो आपको पिछली बाद जापको रिजल्ट आया तह तब आपको बता दिया गया था मतलद दीग गया था उसके बाद अब जो है आज इनों जो डाल करके यह केपचा जो दिया है इसमें यह केपचा डाल करके लॉगिन करना है लॉगिन करोगे ठीक है तो आप अपना सिटी इंटीमिशन देख सकते हैं यदि आपका 27 और 28 तारिक को आपका अगर एक्जाम किया गया है ठीक है अब उसी के बाद यदि आपको अपना रोल डालना है ठीक है तो यहाँ पर यहाँ पर आपको जैसे फॉर्गट रोल नंबर पर आप क्लिक करोगे तो यहाँ पर आपको रोल नंबर डालना है ठीक जैसे रोल नंबर फॉर्गट पर क्लिक करोगे तो यहाँ पर आपका जो रजिस्टर इमेल आईडी चीक है आपने जो यहां पर आपको डालना है उसके बाद आपको नीचे गेट रोल नंबर पर किलिक कर देना है ठीक है जो आपको रोल नंबर प्रोवाइड हो जाएगा मेसेज के थुरू या इमेल आइडी के तुरू तो उसके बाद आपको लॉगिन कर लेना है ठीक है लोगिन करने के बा वही प्रोसेस रहेगी जो आपको आहिए ठीक है तो यहां पर आप देख सकतовых तो यहां पर दिया है उनी candidates के लिए उसी category के लिए दिया गया है जिसका result मतलब की shortlist किया गया जिन बच्चों का ठीक है और जो बचे के मतलब की candidates है ठीक है मतलब कि आपका जो category number 010203 इनी के लिए मतलब यह दिया गया था उसके बाद जो है 13 मतलब 13 से 29 category number तक के जो remaining categories है उनका result जो है बाद में जारी किया जाएगा RRB के द्वारा ठीक है ठीक है for remaining यहाँ पर दिया है for remaining categories जैसे की category number 04 से लेकर 12 तक के और जो 30 तक है ठीक है तीस वाली जो है उनके लिए जो scorecard और question paper with final answer की will be made available for concerned यहाँ पर बताया गया है आफर पब्लिशिंग दा रिजल्ट ऑफ शॉर्ट लिश्टिंग ऑफ केंडिड़ास for document verification मतलब की जो बाज़की के बचेवे candidates है बागी के जो बचेवे candidates है उनके लिए मतलब की जब रिजल्ट तभी publish किया जाएगा जब रिजल्ट पब्लिश किया जाएगा मतलब की यह अभी जिनका skill test है उन्हीं के लिए मतलब इंप्लाइमेंट नोटिस नंबर 03 ऑब्लिक 2019 मतलब के लिए इस लाइव फोर आरार्बी मुंबाई जॉन ओनली यहाँ पर अभी सिर्फ मुंबाई जौन आरार्बी मुंबाई के लिए ही skill test के लिए city intimation दिया गया मतलब की for rest all rrbs live date and time will be intimated soon मतलब की जो बचे हुए आरार्बी है जैसे इलहाबाद अजमेर भूमनेश्वर मतलब मुंबाई जो उनको छोड़ करके जितने भी आरार्बी है सभी के लिए जो बचे कुछे आरार्बी है उनके लिए जो है city intimation और date time वगेरा ज 27 और 28 तारिक को रखा गया है इसके according अगर देखा जाया तो स्लिफ 27 अभी मुंबाई का ही 27 तारिक को रखा गया बाकी rrb के जो candidates है उनके लिए जो है एक से दो दिन में या दो से तीन दिन में आपको city intimation मिल जैसे कि यहाँ पर rrb सिकंद्राबाद का 2930 को दिया गया है इ यहीं पर हम बात कर लेते हैं कि जो rrc group भी exam date कब तक release हो सकती है तो देखिए दोस्तों अभी तक कितने ही बच्चों के द्वारा कितने ही twitter campaign चलाए गया है rrb में कितने ही mail किये गये है call किये गये है परंतु एक ही जवाब मिलता है कि आप official website को देखते रही वहाँ पर आपको जानकारी मिलेगी तो यह इतना सारा कुछ होने के बावजित भी कुछ intimation वगेरा नहीं मिल रहा है तो अब यहाँ पर एक बात आ चुकी है कि जैसा कि दुर्विन सर और बाकी यूटीबर्स और टीचर्स के द्वारा एक डिसाइट क्या गया था कि दुर्गा पूजा के बाद physical protest का ने लिया जाएगा तो यहाँ पर दुर्गा पूजा के बाद मला दुर्गा पूजा भी हो चुकी है तो यहाँ पर आप यह मान के चले कि लिए है रेल्वे एस्पिरेंट ग्रूबडी के केंडिडेट्स के लिए ठीक है तो जब भी एक्जाम से रिलेटर फिजिकल प्रोटेस्ट अगर होगी तो आपको हमारे चैनल पर बता दिया जाएगा सारे यूटीबर्स और जितने भी टीचर से उनके द्वारा जो भी डे में इतने ही रखते हैं अपना ख्याल रखिए नेश्क्री वीडियो मिल दें तब तक लिए अपना ख्याल रखिए ओके बाई